हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक बहुत ही छोटा सा है। ये है शक्ति यानी कि power से रिलेटेड। शक्ति क्या होता है, power kya hota hai, इसके बारे में हम लोग समझेंगे। ये पीडीएफ है जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। कार्य करने के समय दर को शक्ति कहते हैं, मतलब कि कोई भी काम जो है वो कितने समय में होता है यही बतलाता है उसकी शक्ति को। शक्ति एक प्रकार का शक्ति जो है वो कार्य करने का समय दर है, मतलब कोई भी काम जो करते हैं वो कितने समय में आप करते हैं वो उस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है। शक्ति जो है वह क्या है, अदिश राशि है और शक्ति को P द्वारा सूचित किया जाता है, क्योंकि P for power होता है इसलिए इसको P द्वारा सूचित किया जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए शक्ति इक्वल टू समय दर यहाँ चूँकि बोला गया इसलिए शक्ति बराबर शक्ति बराबर जो है कार्य बटा समय होता है, और कार्य को W से सूचित करते हैं तो W और समय को T से सूचित करते हैं, इसीलिए W by T यहाँ पर दिया गया। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, P equal to W by T, ये एक फॉर्मूला है जिसे आप याद कर लीजिएगा। अब यहाँ पर इसका मात्रक भी आपको पता रहना चाहिए। शक्ति जो होता है, शक्ति का जो मात्रक होता है वह होता है जूल, ठीक है, और समय का जो मात्रक होता है वह होता है सेकेंड, इसलिए इसका जो एसआई मात्रक होता है, इसका जो एसआई मात्रक होता है वह जूल पर सेकेंड भी होता है, जूल पर सेकेंड भी होता है, ठीक है, जूल पर सेकेंड याद रखेंगे कि जूल पर सेकेंड होता है। अब शक्ति का एसआई मात्रक यूज जो करते हैं वो क्या होता है भाई, तो शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, वाट होता है। शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, वाट होता है। और एक वाट बराबर जो है वो कितना होता है, एक वाट बराबर जो है हमारा एक जूल पर सेकेंड होता है। वन जूल जो है पर सेकेंड जो है वो होता है एक वाट बराबर। ये याद रखेंगे, ये वाला टॉपिक भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है क्वेश्चन पॉजिटिव क्वेश्चंस के माध्यम से। अब इसका सीजीएस मात्रक देखते हैं कि सीजीएस मात्रक क्या होता है। इसका जो सीजीएस मात्रक होता है वो होता है अर्ग पर सेकेंड। क्या होता है, अर्ग पर सेकेंड, क्योंकि कार्य का जो एस कार्य का जो सीजीएस मात्रक होता है वो होता है अर्ग, और यहाँ पर शक्ति है इसलिए अर्ग पर सेकेंड होगा। तो ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन बार बार, तो वो भी याद रखेंगे आप लोग। इसमें आगे है कि शक्ति का बड़ा मात्रक क्या होता है भाई, तो शक्ति का बड़ा मात्रक होता है किलोवाट और मेगावाट। आप इलेक्ट्रिसिटी वगैरह देखे हुएगा, उसमें बोलता है कि कितना किलोवाट का आप कनेक्शन लेना चाहते हैं, वन किलोवाट, टू किलोवाट, इस तरह से। और जब कभी भी ऐसा सुने होइएगा कि ग्रिड से आप तक जो लाइट आता है वहाँ पर बोला जाता है कि कितना मेगावाट बिजली की आवश्यकता है इस शहर को, तो वहाँ पर मेगावाट शहर को जो चाहिए वो मेगावाट से मेज़र किया जाता है, ठीक है।
अब यहाँ पर एक और बात है, बता दूं आपको कि इंजीनियरिंग में या मशीनों की शक्ति को जो मेज़र किया जाता है वो एचपी के द्वारा मेज़र किया जाता है, यानी अश्व शक्ति के द्वारा मेज़र किया जाता है। आपसे कई बार आपने देखा होगा कि विद्युत मोटर जो है पूछा जाता है कितने एचपी का है, वन एचपी, हाफ एचपी या टू एचपी, इस तरह से। तो एक वन एचपी बराबर जो है वो सात सौ छियालीस वाट का होता है। एक एचपी जो है ना वो सात सौ छियालीस वाट का होता है। ये आप ज़रूर याद रखिएगा, वन एचपी बराबर सात सौ छियालीस वाट का होता है। तो एक अश्व शक्ति से इसका निर्धारण किया गया है, इसीलिए प्राचीन समय में अश्व शक्ति से ही निर्धारण किया जाता था शक्ति के बारे में। आगे देखते हैं कि वाट जो है उसको डिफाइन कैसे किया जाता है। तो वाट को यदि कोई करता, यानी कि कोई काम करने वाला एक सेकेंड में, यदि कोई कर्ता जो है वो एक सेकेंड में एक जूल कार्य को संपन्न करता है, तो कर्ता द्वारा किया गया जो शक्ति है, किया गया जो शक्ति है वही क्या कहलाएगा। यदि कोई कर्ता जो है वो क्या करता है, कोई कर्ता जो है वो एक सेकेंड में एक जूल कार्य को संपन्न करता है, तो वहाँ पर उसकी जो शक्ति है वो क्या कहलाएगी, एक वाट कहलाएगी। अर्थात एक वाट बराबर एक जूल पर सेकेंड। एक वाट बराबर क्या होगा, एक जूल पर सेकेंड। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। आगे हम नए नए टॉपिक पर लेते आएंगे वीडियो आपके लिए। अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबा दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।